नमो नमः। आज हम कक्षा सात की संस्कृत पीयूषम का सप्तमः पाठ है, अर्थात सातवां पाठ, जिसका शीर्षक है प्रहेलिका। प्रहेलिका यानी पहेलियाँ। आज हम इसका अध्ययन करेंगे। इससे पूर्व की वीडियो में हम इसका सस्वर वाचन कर चुके हैं और इससे आगे की वीडियो में हम इसका अभ्यास कार्य करेंगे। तो बच्चों ध्यान दीजिए। दंतैर्हीन, दांतों से रहित, शिलाभक्षी, शिला यानी पत्थर को भी खाने वाला, निर्जीवो प्राण रहित, बहुभाषिका बहुत बोलने वाला, गुण स्यूति जो गुण अर्थात रस्सी से, सूत की रस्सी से सीला हुआ, समृद्धो अपि धनवान होने पर भी, पर पादेन गच्छति दूसरे के पैरों से चलता है। ऐसा वह कौन है बताओ बच्चों? जो दांतों से हीन है, जिसके दांत नहीं है फिर भी वह शिला तक को खा लेता है, जो निर्जीव है फिर भी बहुत बोलता है, जो तारों से सीला गया है और समृद्ध है फिर भी दूसरे के पैरों से वह चलता है। ऐसा कौन है? वो ऐसा है जूता, जिसको संस्कृत में कहते हैं उपानय। शोभितोस्मि शिखंडेन दीर्घैः पक्षैरलंकृतः राष्ट्रियो विहगश्चास्मि नृत्यं पश्यन्ति मे जनाः। शोभितोस्मि शिखंडेन, शिखंडेन कहते हैं मोर के पंख से, दीर्घ ही बड़े बड़े मोर के बड़े बड़े पंखों से अलंकृत हूँ, सुशोभित हूँ। इन्होंने पहले ही बता दिया है इसका उत्तर तो। राष्ट्रीय विहगश्चास्मि, विहग पक्षी राष्ट्रीय पक्षी हूँ। नृत्यम पश्यन्ति मे जनाः, लोग मेरा नृत्य देखते हैं। बताओ मैं कौन हूँ? कौन है बच्चों हमारा राष्ट्रीय पक्षी जो नृत्य करता है, बड़े बड़े मोर पंख हैं जिसके, वो है मयूर। पठितो नास्म्यहं किंचित तथापि साक्षरोऽस्मि अहं। पठितो ना न अस्मि अहं, मैं किंचित कुछ भी न पठित नहीं पढ़ा अस्मि हूँ, मैं कुछ भी पढ़ा हुआ नहीं हूँ, तथापि साक्षरो अस्मि अहम, फिर भी मैं अहम मैं साक्षर हूँ। पादैर्विनैव गच्छामि, पादहि बिना एव गच्छामि, पैरों के बिना ही मैं जाता हूँ। कथयामि बिना मुखम, और बिना मुख के मैं सब कुछ कह देता हूँ। तो ऐसा मैं कौन हूँ? मैं हूँ पत्र, चिट्ठी। लेकिन आजकल इसका प्रचलन कम हो गया है, आजकल मोबाइल पर सब बातें हो जाती हैं। क्वचित प्रस्तर तुल्योस्मि, कहीं प्रस्तर पत्थर के समान हूँ। क्वचित च तरलम पुनः, और कभी मैं तरल अर्थात द्रव बन जाता हूँ। क्वचित वायु समम सूक्ष्म, कभी वायु के समान सूक्ष्म हो जाता हूँ। माम पश्यति पश्यन्ति सदा जनाः, लोग मुझे हमेशा देखते हैं। ऐसा कौन है बच्चों जो कभी पत्थर के समान हो जाता है, कभी तरल बन जाता है और कभी वायु बन जाता है? ऐसा है जल। रेफ आदौ मकारोन्ते, जिसके आदौ अर्थात प्रारंभ में रेफ अर्थात रे है, मकारो अंते और जिसके अंत में मैं आता है। वाल्मीकि ही यस्य गायकः, जिसके गायक वाल्मीकि मुनि हैं। सर्वश्रेष्ठम यस्य राज्यम, जिसका राज्य सर्वश्रेष्ठ है। वद बताओ, कोसौ जनप्रिय, असौ वह कौन लोगों का प्रिय, ऐसा जनप्रिय राजा कौन है? कौन थे ऐसे जनप्रिय राजा? राम। ठीक है बच्चों, इस प्रकार से आपको इन पहेलियों को याद करना है, इनका हिंदी अनुवाद याद करना है। इसका अभ्यास कार्य हम अगले वीडियो में करेंगे।